हेलो फ्रेंड, मैं Rakesh Roshan learn tech to tech channel से, और ये मेरा JavaScript का नेक्स्ट वीडियो है जिसमें आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट मेथड देखेंगे जिसका नाम है getElementsByClassName। मतलब आप HTML के किसी भी एलिमेंट को उसके क्लास नेम से कैसे एक्सेस करेंगे JavaScript कोड के थ्रू। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले जस्ट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल है उसे जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ पैराग्राफ का टैग जो है ऑलरेडी डिफाइन कर रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शुरू के जो दो पैराग्राफ टैग है उसका क्लास नेम PI है, जिसको आप पर्सनल इंफॉर्मेशन भी बोल सकते हैं, जिसमें हमने नाम लिखा है Rakesh roshan और अपना डेजिग्नेशन लिखा है असिस्टेंट प्रोफेसर। उसके बाद देखेंगे तो दूसरा जो दो पैराग्राफ है उसका क्लास नेम है कॉन्टैक्ट, जिसमें जो है पहले मैंने जो है कॉन्टैक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखा है, जैसे मोबाइल नंबर आप मान सकते हैं, और जो सेकंड में है वो मेरा लोकेशन है, दैट इज रांची। ठीक है, तो ये हमने लिखा है। तो यहाँ पर मैंने पैराग्राफ टैग का दो क्लास बनाया है, एक पर्सनल इंफॉर्मेशन के लिए और एक जो है आपके कॉन्टैक्ट के लिए। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, सबसे पहले get element by class name से मैं इन वैल्यूज को एक्सेस करूंगा, Rakesh roshan असिस्टेंट प्रोफेसर को, ठीक है, और उसको फिर अपने फॉर्मेट के हिसाब से जो है इस पैराग्राफ टैग में मैं डिस्प्ले करूंगा, जिसका आईडी P1 है। पर यहाँ पर P1 में मैं डिस्प्ले करूंगा पर्सनल इंफॉर्मेशन को, और जो ये दूसरा पैराग्राफ है जिसका आईडी P2 है, इसमें मैं कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करूंगा। तो दोस्तों अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देखेंगे तो इस प्रोग्राम के थ्रू आपको पता चलेगा कि कैसे आपको जो है किसी भी एलिमेंट को उसके क्लास नेम से एक्सेस करना है और उसको कैसे आपको यूटिलाइज करना है। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूं, वेयर और उसके बाद मैं इंफॉर्मेशन वन लिखता हूं इक्वल टू डॉक्यूमेंट, ठीक है, dot get element by class name, ये हमने लिख दिया, और क्लास का नाम लिखना पड़ेगा, तो यहां पर मैंने क्लास का नाम PI लिख दिया। उसी तरह दूसरा वेरिएबल ले लिया हमने in inf2 equal to document dot get element by class name, और यहां पर हमने लिख दिया कॉन्टैक्ट, ठीक है, ये हमने लिख दिया। ठीक है, इसका मतलब हमारा INF1 नाम का एक ऑब्जेक्ट बन गया और INF2 नाम का एक ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है, जिससे कि हम इन डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, जो भी डेटा आपका PI क्लास में है या फिर कॉन्टैक्ट क्लास में। उसके बाद मैं यहां पर लिखूंगा document dot get element by ID और ब्रैकेट में यहां पर मैं लिखूंगा P1। इसका मतलब जिस एलिमेंट का आईडी P1 है उसको मैं यहां फाइंड कर रहा हूं और उसके innerHTML में मैं कुछ लिखना चाहता हूं। ठीक है, उसके innerHTML में मैं कुछ लिखना चाहता हूं। तो क्या लिखना चाहता हूं, सबसे पहले मैं लिखूंगा नेम कोलोन, और उसके बाद प्लस देने के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा I N F one bracket में zero dot innerHTML, ठीक है। तो ये मैं लिख रहा हूं। इससे क्या होगा कि इन्फो वन जो है उसमें जो भी पहला वैल्यू होगा वो आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में नेम Rakesh Roshan आ चुका है, ठीक है। उसके बाद प्लस, फिर मैं यहाँ पर बी आर लगा देता हूं नेक्स्ट लाइन के लिए, प्लस, और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा डेजिनेशन, ठीक है, डेजिनेशन, और यहाँ पर उसके लिए प्लस लिखने की जरूरत नहीं है, बी आर के बाद ही मैं डेजिनेशन लिख देता हूं, और इक्वल टू प्लस, और यहाँ पर मैं लिखूंगा आई एन एफ वन, और ब्रैकेट में भी यहाँ पर बॉक्स ब्रैकेट में इंडेक्स भी वन दूंगा, डॉट innerHTML, ठीक है। इससे क्या हुआ आप देख सकते हैं मैंने अपना डेटा को name Rakesh Roshan designation assistant professor, मतलब अपने अकॉर्डिंग लिख लिया। यहाँ पर मैं इक्वल टू की जगह कॉलन दे देता हूँ, दोनों जगह कॉलन है, ठीक है। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपके पैराग्राफ में डेटा है, ठीक है, उसको आप लेके, ठीक है, उसको एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में डाल के आप एक दूसरे पैराग्राफ में आप उसको डिस्प्ले कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेकंड और मैं यहाँ पर दूसरा वाला भी जो है लाइन लिखता हूं, तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूं, ठीक है। Document dot get element by ID, अब मैं लिखता हूं पी टू। ये जो पी टू टैग है यहाँ पर मैं कॉन्टैक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया मोबाइल, ठीक है, और यहाँ आई एन एफ वन के जगह मैंने मुझे लिखना पड़ेगा टू, और यहाँ पर डेजिनेशन के जगह मैं लिख दूंगा सिटी, ठीक है, और यहाँ पर आई एन एफ वन के जगह मैं लिख दूंगा टू, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मोबाइल और मोबाइल नंबर आ गया और यहाँ पर सिटी के बाद रांची आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे हम क्लास नेम के थ्रू अपने जो भी टैग्स हैं या जो भी एलिमेंट्स हैं उनको हम एक्सेस करेंगे। तो पीआई के थ्रू आपने देखा कि मैंने इन दो पैराग्राफ को एक्सेस कर लिया, ठीक है। उसी तरह कॉन्टैक्ट के थ्रू आप देख रहे हैं मैंने इन दो पैराग्राफ को एक्सेस कर लिया क्योंकि इसका जो क्लास नेम है कॉन्टैक्ट है। क्योंकि यहाँ पर क्लास जो है दो पैराग्राफ का सेम है, ठीक है, दो पैराग्राफ का जो क्लास है वो सेम है, तो यहाँ पर आई एन एफ वन में जो डेटा आएगा वो इंडेक्स में आ जाएगा। जीरो का मतलब हो जाएगा पहला वाला डेटा Rakesh Roshan, और वन का मतलब हो जाएगा असिस्टेंट प्रोफेसर। उसी तरह आई एन एफ टू में जीरो का मतलब हो गया कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पर वन का मतलब हो गया सिटी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसलिए लिखा हुआ है नेम, उसके बाद हमने लिखा I N F one zero dot inner H T M L. तो जीरो में क्या है, Rakesh Roshan है।
फिर डेजिग्नेशन INF1 लिखा है हमने। यहाँ पर INF1 में क्या आ रहा है, हमारा डेजिग्नेशन आ रहा है। इसी तरह अगर हम यहाँ पर आए तो यहाँ पर सबसे पहले हम उस एलिमेंट को फाइंड कर रहे हैं, ठीक है, जिसका आईडी क्या है, P2 है, ठीक है, और उसके innerHTML में हम क्या डाल दे रहे हैं, मोबाइल कोलोन और उसके बाद मोबाइल नंबर, और वो मुझे कहाँ मिलेगा, INF2 के 0 लोकेशन में, और सिटी कहाँ मिलेगा, INF2 के 1 लोकेशन में। तो इस तरीके से आप जो है get element by class name और गेट एलिमेंट बाय आईडी को यूज कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे इसका यूज क्या है। जैसे सपोज दैट आप एक वेबसाइट बना रहे हैं जहां पर आपने सारे बिल कैलकुलेट कर लिए, ठीक है, आपको लगा कि हाँ इस कस्टमर को पे करना है 1000 रुपए, तो आप देखेंगे नीचे एक लाइन लिखा हुआ होता है जब आप कोई रिसिप्ट लेते हैं, मतलब वो लिखा भी हो सकता है नहीं भी, वहां लिखा रहता है you have to pay rupees one thousand. तो वहां पर क्या होता है, जो आपका बिल है उसके आगे एक टेक्स्ट जोड़ दिया जाता है, यू हैव टू पे, ठीक है, और उसको जो है किसी जगह डिस्प्ले कर दिया जाता है। तो वहां पर जो होता है वो कुछ इसी तरीके से होता है, जैसे यहाँ पर मैंने इन डेटा को लिया है और उसको मैंने अपने फॉर्मेट में डिस्प्ले किया है, name Rakesh Roshan, designation assistant professor. उसी तरह दूसरा डेटा को लिया है और उसको मैंने अलग तरीके से डिस्प्ले किया है। तो इस तरह से आप जो है क्लास नेम के थ्रू किसी भी एलिमेंट को आप एक्सेस कर सकते हैं, चाहे वो पैराग्राफ का हो चाहे और भी कोई टैग हो। तो चलिए फ्रेंड, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल है उसे जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you and good bye.